बोला के घरे से लेकर जान मारलक हमार बेटा के, बोला के जान मारलक है बेटा के हम।
कब लेके गए?
बीती शाम मुख्यमंत्री nitish kumar के क़ाफ़िले पर हमला हो गया, पत्थरबाजी हुई, कई गाड़ियों के शीशे फूट गए। वो तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई अपने तमाम खबरों के माध्यम से और कई वाहनों के शीशे जो हैं तोड़ दिए गए। पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया और एक खबर आ रही है कि 11 लोगों पे नाम दर्ज एफआईआर भी हो चुका है। तो मुख्यमंत्री nitish kumar के क़ाफ़िले पर बीते दिनों पथराव हुआ, कई गाड़ियों के शीशे टूटे। आपको बता दें कि पूरा मामला जो था, बेऊर से बरामद युवक के शव की पहचान के बाद गौरीचक में हंगामा हो गया और उसी दौरान मुख्यमंत्री nitish kumar का काफिला गुजर रहा था, तभी उग्र लोगों ने जमकर पत्थरबाजी कर दी। राजधानी पटना में शनिवार को बेऊर थाना के बेतौरा गांव के एक नाले से मिले युवक के शव की पहचान गौरीचक सोहनी मोड़ निवासी साधुलाल के 14 दिन से लापता पुत्र सन्नी कुमार के रूप में होने के बाद गौरीचक में जमकर बवाल हुआ। लोगों ने सोहनी मोड़ के पास पटना गया मुख्य मार्ग को जाम कर दिया और सड़क पर आगजनी करते हुए हंगामा तोड़फोड़ करने लगे। इस दौरान पटना से गया जा रही मुख्यमंत्री के कारकेट को भी लोगों ने निशाना बनाया, उस पर भी पथराव शुरू कर दिया। मुख्यमंत्री के कारकेट पर हमला की सूचना के बाद पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया और पुलिस के वरीय पदाधिकारी भारी पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंच गए। इस घटना में कारकेट में शामिल 2 वाहन क्षतिग्रस्त हो गए। वहीं लोगों ने सड़क पर खड़ी कई वाहनों के शीशे तोड़े और पुलिस को भी अपना निशाना बनाया। हालांकि मुख्यमंत्री nitish kumar पहले ही गया पहुंच चुके थे। उस कारकेट को सिर्फ गया ले जाया जा रहा था। मुख्यमंत्री nitish kumar वहां गया में पितृपक्ष मेले का समीक्षा आज करने वाले हैं। हालात को देखते हुए जाम स्थल के करीब 1 किलोमीटर पुलिस पीछे हटना पड़ा। देर शाम थाना पुलिस और भारी पुलिस बल की मौजूदगी में जाम करने वाले लोगों पर बल प्रयोग कर उन्हें सड़क से खदेड़ दिया गया। आपको बता दें कि 11 लोगों पे नामजद एफआईआर भी दर्ज की गई है। पिछले 7 अगस्त की यह मामला है, जहां सोगनी मोड़ थाना स्थित गौरीचक निवासी साधुलाल का पुत्र सन्नी कुमार 22 वर्ष था, अपने 4 दोस्त छोटू, शंभू, नीतीश और कल्लू के साथ घाट पर स्नान करने गया था, जहां देर शाम दोस्त से लौट के गांव चले गए, मगर सन्नी नहीं आया। परिजनों ने 3 दिनों तक सन्नी की तलाश करते रहे। चारों दोस्तों से उसके बारे में पूछताछ करते रहे, मगर सन्नी का कोई पता नहीं चला। तब 10 अगस्त को गौरीचक थाना में सन्नी के परिजनों ने इन चारों दोस्तों को नामजद करते हुए उसे लापता करने को लेकर के आवेदन दिया। पुलिस ने चारों दोस्तों को बुलाकर पूछताछ की और सन्नी के गुमशुदगी का मामला दर्ज किया। गुमशुदगी का मामला दर्ज के बाद पुलिस खामोश बैठ गई। वहीं सन्नी के परिजन लगातार पुलिस प्रशासन से बरामदगी को लेकर दबाव बनाते रहे, उनके दोस्तों से पूछताछ करने की बात करते रहे, पर सन्नी का कोई पता नहीं चला। इस बीच सन्नी के परिजन थाना पहुंच गए और शव की पहचान सन्नी के रूप में हुई।
शव की पहचान होने के बाद रविवार की दोपहर बेऊर थाना से सनी के परिजन अपने गांव गए और चारों युवकों पर सनी की हत्या कर शव फेंकने देने का आरोप लगाया। उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की बातचीत करने लगे। वो सड़क पर उतर आए। पटना मुख्य मार्ग को सोहनी मोड़ के पास जाम कर दिया। जाम करने वाले सड़क पर हंगामा करते हुए कई दर्जन शीशे जो हैं गाड़ियों के वो फोड़ गए और उसके बाद जमकर बवाल हुआ। हालांकि इसमें मुख्यमंत्री nitish kumar पहले ही पहुंच चुके थे, लेकिन जिस तरीके से लोगों का गुस्सा फूटा था मुख्यमंत्री के काफिले पर, उन्होंने हंगामा कर दिया। हालांकि 11 लोगों पे अब तक नामजद एफआईआर जो है वो दर्ज हो चुका है। ये तस्वीरें देखिए, कल से ही लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। यही वो युवक है, परिजन है, उनसे बातचीत भी करवाते हैं। सुनिए क्या कुछ हो रहा है वहाँ पे मामला।
गया था।
शंभुआ शंभुआ
8 तारीख
कहाँ का रहने वाला है शंभू? कहाँ का रहने वाला है?
हियाँ के सोगी के है। शंभुआ सबका नाम बतावा, टोटल का नाम बता, सबका नाम बता।
तारीख के मेरा भाई 11:30 बजे घर से बिना बताए चला गया दोस्तों के बुलाने पर। उसके बाद अगले दिन घर नहीं आया तो हम लोग को पता चला कि दोस्तों के साथ गाय घाट नहाने गया, दोस्त बुला के लेके गया है।
कौन कौन दोस्त के साथ गया था?
शंभू कुमार, nitish kumar, अंकित कुमार, राजा कुमार और दीपू कुमार, ये सब सोगी के रहने वाले
ये सब कहाँ के रहने वाले हैं?
सोगी के है।
हैं।
आगे मैं
आप थाना में कंप्लेंट किए थे इसका पहले?
हाँ, थाना को बहुत सूचित किए हैं, लेकिन थाना कोई नहीं कार्रवाई किया। थाना पैसा लेके बैठ गया। वो लोग कहता था कि डूब गया है, केस को बंद करो।
अभी तक किसी को अरेस्ट किया गया था कि नहीं किया गया था?
नहीं, पूछताछ के लिए ले गया था, लेकिन उन लोगों को कोई कार्रवाई नहीं किया है।
कोई ना करे है,
सबको ले जाके छोड़ दिया गया है। एक दिन यहाँ पर अभी हम लोग आए हैं सबको लेकर 14 दिन, लेडीज के
अभी आज बॉडी आज कितने दिन बाद मिला है?
क्या
14 दिन के बाद
14 दिन।
बॉडी कहाँ से मिला है?
मिला बतौरा के खंदा से फुलवारी।
आगे मैया, आगे
फुलवारी से।
हाँ,
मैया, सब लड़के जाले हैं।
क्या नाम हुआ लड़का का?
आगे मैया, आगे मैया,
सन्नी कुमार
क्या करता था?
वाह आप
थी, मुर्गा का दुकान था।
शादीशुदा है?
नहीं,
तुम्हारा है।
कितना उम्र हो रहा होगा?
20 साल।
आगे मैया,
आप कौन हुए?
सन्नी के भाई, बड़े
बड़ा
बड़ा भाई।
भाई।
आगे मैया,
हमको को चले इंसाफ में चाहिए, इसको थाना को चले, इंस्पेक्टर को भी सजा होना चाहिए और पांचों लड़का को भी सजा होना चाहिए।
सबके साजा होना चाहिए।
किशन नाम का किशन जो थाना प्रभारी का है उसको भी सजा होना चाहिए।
आगे मैया,
कहा कि हम लोग के गुरमरा करने रखा, हमने कह रहे थे कि जिंदा है लड़का,
आगे मैया,
थाना के द्वारा कोई आश्वासन नहीं दिया गया था।
नहीं थाना का पैसा खा करके थी हुआ, उसको भी सजा होना चाहिए।
नहीं, पैसा लेके बैठ गया है।
आगे मैया,
उसको नौकरी नहीं, सजा होना भी चाहिए उसको।
आगे मैया, सब रुपया।
और ये पांचों को भी सजा होना चाहिए हमको।
आगे मैया, आगे मैया।
एसपी आवे, डीएसपी आवे, मुख्यमंत्री आवे, कोई भी आवे, हमको लिखित रूप में देवे सजा की हाँ सजा होगा।
हाँ सर, लाइव में सर, लाइव में,
nitish kumar के जैसा गौरी चक थाना भी पलटू राम है, पैसा लेकर पलट गया है।
लाइव में सर, लाइव में, लाइव में।
मेरा लड़का को चला जिंदा था को चला मार करके और तेजाब उछाल दिया है पूरा देह पर, घटिया करके।
शरीर पर तेजाब, सारा पर तेजाब जले हुआ है।
हाँ, तेजाब उछला हुआ है, अभी लाश मिला हुआ है। हाँ,
अभी तक कोई थाना प्रशासन या कोई मंत्री वगैरह आया है कि नहीं आया?
मंत्री कोई नहीं आया है।
कोई नहीं आया।